Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए वी योक वाली फ्रॉक बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने वन मीटर फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो पीस योक के लिए हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ एट इंच है और चौड़ाई में ये टेन इंच है। अब हम इसको यहाँ से डबल करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर हमारी हो गई हैं। नेक की चौड़ाई हमें टू इंच रखनी है और लेंथ में भी हमें इसको टू इंच रखना है। फ्रेंड्स, हम बैक नेक कम बनाएंगे, इसलिए हम फ्रंट और बैक नेक दोनों बिल्कुल बराबर काट लेते हैं। यहाँ से हम हल्का सा थोड़ा सा ढालदार कटिंग कर लेते हैं, जिससे हमारे शोल्डर ढालदार होते हैं, इसकी फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अब उसके बाद हमें फोर इंच पर यहाँ पर निशान लगा लेना है आर्म होल का, और इसको ऐसे करते हुए वी शेप हमें कर देनी है। क्रॉस में हमें निशान लगा देना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ऊपर की साइड से भी और नेक से भी हम ऐसे ही इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, दोनों पीस यहाँ पर हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। एक पीस हम इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस में से हम थ्री इंच का नेक इसका कटिंग कर देते हैं, जिससे बेबी को पहनाने में परेशानी नहीं होती है। ये नेक हमने कटिंग कर दिया है। हमने टू एंड फोर इंच की एक स्ट्रिप ले ली है, जिसको बीच से हम थ्री इंच कट कर देते हैं और यहाँ पर रख कर हमें इसको लगा लेना है। ये यहाँ से वन पॉइंट फाइव इंच का नेक हम और कटिंग कर लेते हैं। ऐसे करते हुए गोलाई इसमें कर लेते हैं। टोटल नेक हमें थ्री पॉइंट फाइव इंच का इसका बना लेना है। अब हमने इसमें गोलाई कर दी है। ये दो पीस हमने घेर के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ एटीन इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी एट इंच है। अब हम इसको यहाँ से डबल करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर की चौड़ाई हमें यहाँ से वन पॉइंट फाइव इंच रखनी है और लेंथ में हमें इसको टू पॉइंट फाइव इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। बीच की साइड से हमें फोर इंच पर इस पर निशान लगा देना है और इसमें ऐसे करते हुए हमें गोलाई कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर निशान हमने लगा दिए हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। आर्म होल भी हमें ऐसे ही इसका कटिंग कर लेना है। यहाँ पर ये घेरा हमारा बनकर तैयार हो गया है। हमें इसमें चुन्नटें डालकर एक साथ जोड़ लेना है। ऐसे हमें चुन्नटें डालनी है। उसके बाद हमें इसमें योग अपना लगा लेना है। ये रेब की हमने पाइपिंग ली है, जिसकी चौड़ाई वन इंच है। फ्रेंड्स, पाइपिंग हमारी फुल रेब की होनी चाहिए।
अब सबसे पहले हम अपना बैक नेक तैयार कर लेते हैं। स्ट्रिप को हम योग पर रखते हैं और ऐसे दोनों साइड में इसमें सिलाई लगा देते हैं। बीच में हम हल्का सा इसमें कट लगा देते हैं। अब सभी फैब्रिक इस पट्टी के नीचे को करते हुए अंदर की साइड का इसमें ऊपर की साइड एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये पट्टी बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और हमें इसको फोल्ड करने में परेशानी नहीं होती है। अब यहाँ से हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। नीचे की साइड से हमें इसको चकोर फोल्ड करना है, दूसरी साइड पर भी इसकी सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर योग हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये हमारा घेरा है। इसमें हम यहाँ पर एक पैर की मशीन की सिलाई को बड़ा करते हुए सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, हाफ हिस्से में हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद इसी सिलाई को हमें दोबारा से पलटते हुए लगा देना है, जिससे हमारे बीच की चुन्नटें बहुत ज़्यादा अच्छी आएंगी। इस साइड पर भी हमें ऐसे ही मशीन की सिलाई को बड़ा करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। यहाँ से बीच से हम इसको दोबारा से ऐसे पलट लेते हैं, जिससे हमें जब चुन्नटें डालेंगे तो बीच के हिस्से की वजह से परेशानी नहीं होगी, इसलिए हमने इस पर अलग-अलग सिलाई लगाई है। अब हम इसके एक एक धागा खींच लेते हैं दोनों प्लेट का और इसमें चुन्नटें डालकर इसको योक के बराबर माप लेते हैं। चुन्नटों को हमें अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। इस साइड से भी हम चुन्नटें इसमें ऐसे ही डाल लेते हैं। दोनों धागों को हमें खींच लेना है, किसी को भी कमियां ज़्यादा नहीं खींचना है, जिससे हमारी चुन्नटें बिल्कुल बराबर आएंगी और इसकी डिज़ाइनिंग बहुत प्यारी सी बैठ जाएगी। ये देखिए, यहाँ पर चुन्नटों को अब हम सेट कर लेते हैं। चुन्नटों को हमने अच्छी तरीके से सेट कर लिया है और योक के बराबर माप लिया है। हम योक को ऐसे यहाँ पर रखते हैं और इसके ऊपर हम एक सिलाई लगा लेते हैं। अब इस साइड में भी हमें ऐसे ही इसके ऊपर सिलाई को लगा लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये हमारी सिलाई लगकर तैयार हो गई है। कितनी प्यारी सी इसकी डिज़ाइनिंग बैठ गई है। हम इस पर लेस लगाएंगे, इसलिए इसके ऊपर एक सिलाई लगाकर हम इसको अच्छी तरीके से सेट कर देते हैं। यहाँ पर भी हम इसके ऊपर एक सिलाई इस साइड पर भी लगा लेते हैं, जिससे चुन्नटे और योग हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ये देखिए, यहाँ पर योग हमने लगा दिया है। यहाँ पर योग पर रखकर अब हम इस लेस को लगाने देते हैं। फ्रेंड्स, ना ही तो हमें लेस को खींचना है और ना ही योग को अपने खींचना है, दोनों को बिल्कुल बराबर रखकर हमें लगा लेना है। इस साइड से हम इसको पलट लेते हैं और दूसरी साइड पर भी हमें इसी तरीके से इस लेस को लगा लेना है।
लेस हमने लगा दी है, एक्स्ट्रा लेस हम इसकी कटिंग कर देते हैं। अब हमें इसको यहाँ पर डबल लेस करके लगाना है। आप चाहे तो इसको सिंगल लेस भी लगा सकती हैं, लेकिन वी योग पर अगर आप इस लेस को, कोई भी लेस अगर आप लगा रही हैं उसको डबल करके लगा देंगे तो आपका डिज़ाइन और ज़्यादा खूबसूरत बैठ जाएगा। ये देखिए कितनी प्यारी सी इसकी यहाँ पर डिज़ाइनिंग हो गई है। अब हम अपना योक का दूसरा पीस लेते हैं जिसमें हमने बैक नेक तैयार किया हुआ है और यहाँ पर शोल्डर पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए। ये देखिए यहाँ पर सिलाई हमने लगा दी है। अब हम इसको यहाँ से ऐसे करते हुए आर्म होल की पाइपिंग लगा देते हैं। ये पट्टी हमें अंदर की साइड को फोल्ड करनी है, इसलिए हम इसको ढीला ढीला छोड़ते हुए लगाते हैं। कहीं से भी हमें इसको कम या ज़्यादा नहीं खींचना है। अब हमें अंदर की साइड को फोल्ड करने वाली पट्टी में हमें कट लगाने होते हैं, जिससे हमें पट्टी आसानी से मुड़ सके। अगर आप कट लगाकर इस पट्टी को फोल्ड करेंगी तो आपकी पट्टी में झोल नहीं आएगा। पट्टी हमने तैयार कर ली है। अब हमने आर्म होल में, दूसरे में और नेक में भी पट्टी को ऐसे ही अपनी लगाकर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसका डिज़ाइन बन गया है। अब हम बैक साइड के योक पर हमें आप चाहे तो लेस लगा सकती हैं, नहीं तो ऐसे भी इसको छोड़ सकती हैं। बैक साइड पर हमने लेस नहीं लगाई है। आर्म होल में हम इसके लेस को लगा लेते हैं। ये फ्रेंड्स रेशम की लेस है, ये बेबी के पहनकर चुभती भी नहीं है। इसको आप आसानी से बेबी के लिए ले सकती हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक इसका कट कर देते हैं। इस साइड पर भी लेस को हम यहाँ पर ऐसे ही लगा लेते हैं। ये देखिए दोनों साइड में हमारी लेस लगकर तैयार हो गई है। अब हम इसको यहाँ पर डबल कर लेते हैं और इस पर फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरह के काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो, ड्रेस डिज़ाइन और फ्रॉक डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप चैनल पर से cutting and stitching की वीडियो देख सकते हैं। दोनों साइड में हमने फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब हम इसका नीचे का घेरा फोल्ड कर लेते हैं। आप घेरा अपनी बेबी की लेंथ के हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी फोल्ड कर सकती हैं। घेरा हमारा फोल्ड हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर कितनी प्यारी सी ये हमारी फ्रॉक बनकर तैयार हो गई है। बीच साइड में यहाँ पर हमें इस पर थ्री बटन लगा देने हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट।